नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 11 मार्च 2021 Mahashivratri, छह राशियाँ होंगी करोड़पति। दोस्तों 11 मार्च 2021 को इस वर्ष की Mahashivratri मनाई जाएगी और विशेष शुभ संयोग और कई तरह के धनयोग और राजयोग के निर्माण होने के चलते और कई तरह के महाशुभ संयोग इस दिन पड़ने के कारण कुछ राशि वालों के ऊपर, विशेषकर छह राशि वालों के ऊपर महादेव की विशेष कृपा दृष्टि पड़ने वाली है, जिससे कि यह छह राशियाँ धन से मालामाल होने वाली हैं। इन छह राशि वालों को अब करोड़ों का धन मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों मार्च के महीने में एक सर्वश्रेष्ठ दिन आता है जो होता है Mahashivratri का दिन। Mahashivratri का दिन बहुत ही पवित्र, बहुत ही सिद्ध दिन माना जाता है, क्योंकि यह भगवान शिव जी की कृपा पाने का विशेष दिन होता है और इस बार यह गुरुवार के दिन 11 मार्च को पड़ रहा है। बहुत ही शुभ तिथि, बहुत ही शुभ योगों के साथ इस Mahashivratri के पर्व की शुरुआत है। ये जो दिन है ये बड़े ही शुभ संयोगों में आया है, क्योंकि इस दिन शिव योग बना रहा है, यानी कि शिव नामक योग बन रहा है और जो कि बहुत ही ज्यादा कल्याणकारी माना जाता है यह योग। और साथ में इस दिन सभी कार्यों की सिद्धि दिलाने वाला यानी सिद्ध योग भी आरंभ हो जाएगा और सर्वार्थ सिद्ध योग भी बनेगा। सुबह से ही जो शिव योग होता है, स्वयं भगवान शिव जी का योग है और सुबह से ही शुरू हो जाएगा, जो उनके आशीर्वाद से बना है, महादेव के आशीर्वाद से, उनके आशीर्वाद को दिलाता भी है यह योग। ये दिन बड़ा ही शुभ फल देने वाला साबित होगा। और दोस्तों इसी कारण इतने सारे महाशुभ संयोग पड़ने के कारण वैसे तो इसका असर वैसे 12 राशियों पर अलग-अलग देखने को मिलेगा, लेकिन खासकर छह राशियाँ ऐसी हैं जो कि धन से मालामाल होने वाली हैं। छह राशियों को करोड़ों का धन मिलने वाला है। इस दिन किया गया कोई भी कार्य जो है वह निष्फल नहीं होता, बहुत ही लाभदायक रहता है। इस दिन आप किसी भी कार्य का प्रारंभ करके अपने जीवन में अपने कार्यों के कार्य की सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं और भगवान शिव जी की पूजा अर्चना करना और यानी इनको प्रसन्न करके आप बहुत ही ज्यादा धनवान भी बन सकते हैं। खासकर इन छह राशि वालों के ऊपर भगवान शिव जी प्रसन्न हो चुके हैं और इन छह राशि वालों के अब किस्मत को चमकाने वाले साबित होंगे। और देखिए दोस्तों, वैसे तो सभी लोगों पर इसका प्रभाव, अ, देखने को मिलेगा, लेकिन ये जो दिन होगा ये छह राशि वाले लोगों के लिए बड़ा ही लाभदायक रहने वाला है। इन छह राशि वाले लोगों के लिए हम बताएँगे जिनके लिए भगवान शिव जी की कृपा प्राप्त करने के लिए बड़ा ही सुंदर दिन होने वाला है Mahashivratri का दिन। दोस्तों ये जो Mahashivratri का पर्व होता है, इस दिन अपने कार्य को सिद्धि के लिए आप भगवान शिव जी को प्रसन्न कर सकते हैं। और ये जो, अ, यानी योग बने हैं, ये जो महाशुभ संयोग बने हैं, इन योगों में रुद्राभिषेक करना, शिव के नाम का कीर्तन करना, शिव पुराण का पाठ करना, शिव कथा का सुनना, दान पुण्य करना, ज्योतिर्लिंग का दर्शन करना सबसे अधिक शुभ माना जाता है। इस दिन का प्रत्येक घड़ी, प्रत्येक पहर परम शुभ होता है।
दोस्तों, अगर आप कुंवारी हैं या कुंवारी लड़कियाँ हैं या कन्याएँ हैं तो इस दिन आप अपने मनकूल यानी कि अनुकूल पथ की प्राप्ति के लिए व्रत कर सकती हैं, अपनी सभी इच्छाओं को प्राप्ति कर सकती हैं। विवाहित स्त्रियों के लिए भी ये बहुत अच्छा रहता है। इस दिन सभी लोगों के लिए ये दिन खास माना जाता है। अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए देखिए, Mahashivratri का जो दिन होता है बहुत ही खास होता है और खासकर सभी राशियों पर असर पड़ रहा है। लेकिन ये जो छह राशियाँ हैं, इनके किस्मत को महादेव जी अब चमकाने वाले हैं। इनको करोड़ों का धन मिलने वाला है। अब इनको धन से माला माल होने के एक नए योग बनते हुए नजर आएँगे। और दोस्तों, आप अगर इस, इस बार की जो ये Mahashivratri है, शिवलिंग की पूजा अर्चना करते हैं तो अपने जन्म जन्मांतर के पाप को भी मिटा सकते हैं। और देखिए, जन्म कुंडली के नौ ग्रह के दोषों को भी समाप्त कर सकते हैं। आपने यानी अपने जीवन की जो भी यानी अशांति है उनमें शांति ला सकते हैं और सभी चीजें जैसे कि दुख तकलीफ सबको यानी कि खत्म कर सकते हैं। आप आपके जीवन में सुख समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं, मकान वाहन का सुख प्राप्त कर सकते हैं, दाम्पत्य जीवन का सुख है, दोस्तों का सुख है, भाई बहनों का सुख, अपने जीवन में मान प्रतिष्ठा यानी सभी चीजों का सुख, सभी चीजों से आपको यानी कि सुख की प्राप्ति होती नजर आएगी। इस दिन आपको क्या करना है, सबसे पहले तो देखिए, इस दिन का जो शुभ मुहूर्त है पूजा करने का वो है 11 मार्च 2021 दोपहर यानी दो बजकर पैंतीस मिनट से लेके और यानी कि आप शाम तक भी कर सकते हैं। वैसे दो बजकर पैंतीस मिनट से बहुत ही शुभ मुहूर्त प्रारंभ होगा और दोस्तों यह तीन बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। दोस्तों, हर पल हर घड़ी ये भगवान शिव जी को समर्पित है। लेकिन अगर हम शुभ मुहूर्त की बात करें यानी कि विशेष शुभ मुहूर्त की, तो दो बजकर उनता यानी कि पैंतीस मिनट से प्रारंभ होगा और यह 12 मार्च की तीन बजकर तीन मिनट तक रहेगा। वैसे इस यानी कि तिथि की बात की जाए अगर तो ये Mahashivratri का पूजा का समय रहेगा। इस समय में आप महा अभिषेक भी कर सकते हैं इनकी, और रात्रि के पूजा जो करने का जो समय होगा, जैसे कि इनकी जो पूजा सामग्री होती है वो क्या होगी, तो भगवान शिव जी का जो पूजा करने का इस दिन सामग्री होती है वो होती है बेलपत्र, भांग, धतूरा, गाय का कच्चा दूध, चंदन, रोली, कपूर, केसर, दही, मौली, अछत, शहद और गंगा जल, कोई भी मौसमी फल हो सकता है। ये सभी चीजें जो आप भगवान शिव जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो अगर आप पंचामृत डालते हैं, पंचामृत से स्नान कराते हैं तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। जीवन में हर इच्छाएँ पूरी हो जाती है पंचामृत को, पंचामृत से स्नान कराने से, अभिषेक करने से भगवान शिव जी की। भगवान शिव जी को बेलपत्र और एक लोटा पवित्र जल भी अगर आप अर्पित कर दें तो बहुत यानी शुभ फलदायक होता है। आपके सभी चीजों, इनके चीजों के अलावा आप इस दिन फल इन्हें अर्पित करें और बेलपत्र यानी करते ही हैं। साथ ही साथ इस दिन आप इनको प्रसन्न करने के लिए चाहे तो धतूरा के फल और यानी कि धतूरा के फल के साथ साथ आप सफेद पुष्प और नीले पुष्प भी भगवान को अर्पित कर सकते हैं।
इस बार भगवान शिव जी की पूजा अर्चना करने के लिए विशेष तौर पर इनके मंत्रों का जाप करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इस बार की जो ये Mahashivratri है, यह एक एक पल, एक एक क्षण का सदुपयोग करें और विशेष फलदायी साबित होगी। शिव कृपा शिव कृपा प्रसाद से शिव कृपा की प्राप्ति करके अपने जीवन के हर कष्ट को दूर कर सकते हैं। अब हम उन छह राशि वालों लोगों की बात करते हैं जो छह राशियाँ शिव जी की कृपा से इस दिन बड़ी ही लाभकारी रहने वाली है और इनको धन से मालामाल बनाने वाले हैं शिव जी। शिव जी की कृपा इनके ऊपर, यानी कि इन छह राशि वाले लोगों के ऊपर बरसने वाली है। तो इन छह राशियों की यदि हम बात की जाए तो देखिए, इनमें से जो सबसे पहली राशि आती है दोस्तों, वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए शिव जी की कृपा प्राप्त करने के लिए सबसे उत्तम दिन है और ये जो दिन है, कई तरह के योग बन रहे हैं। इस दिन इन योगों के प्रभाव का बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा मिथुन राशि वाले जातकों के लिए। शिव जी की कृपा से इन लोगों के सभी काम बनते हुए नजर आएँगे। अपने जीवन में आप तरक्की करते चले जाएँगे। आपके जो पारिवारिक जीवन में जो मसले थे वो सॉल्व होंगे, खुशियाँ लेकर आएगी और आपके घर में एक नन्हे से मेहमान का आगमन हो सकता है। जो आपके इनकम है वो डबल होगी और कई तरह से आप इस समय धन के इनकम बढ़ा सकते हैं और यह समय बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि इस दिन भगवान शिव जी पार्वती के साथ पृथ्वी पर भ्रमण करते हैं और अपने शिव भक्तों को आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो इसलिए आप इस दिन भगवान शिव जी की पूजा पाठ जरूर करें, उनका आशीर्वाद जरूर प्राप्त करें। अब दूसरी राशि आती है दोस्तों, वो है कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातकों के लिए इस Mahashivratri के दिन विशेष रूप से बड़ा ही लाभ मिलने वाला है। अगर आपने लोन के लिए आवेदन दिया हुआ था तो लोन मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। लॉटरी सट्टा से शेयर मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिलेगा। आपकी आर्थिक स्थिति जबरदस्त मजबूत रहने वाली है। पैतृक संपत्ति में इजाफा देखने को मिलेगा। खासकर कन्या राशि के जातकों, आपके नौकरी में प्रमोशन के योग और सैलरी में वृद्धि के योग बनते हुए नजर आएँगे। दोस्तों, तीसरी राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि वाले जातकों, कई तरह के शुभ योग और राजयोग मकर राशि में निर्माण हो रहा है। तो इस कारण से इस Mahashivratri का विशेष रूप से बड़ा ही अच्छा लाभ आपको मिलने वाला है। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, आपकी वित्तीय स्थिति काफी मजबूत होगी और प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी, दाम्पत्य जीवन में मिठास आएगा और आपका पारिवारिक जीवन शानदार रहेगा, परिवारजनों का सहयोग प्राप्त होगा। इसमें आपके राजनीतिक क्षेत्र से अगर आप जुड़े हुए हैं तो अच्छा खासा दबदबा और लाभ मिलते हुए नजर आएगा, मान सम्मान मिलेगा। और खासकर इसमें व्यवसाय अगर करते हैं, व्यवसाय की शुरुआत करना चाहते हैं तो व्यवसाय में आपको डबल मुनाफा देखने को मिलेगा। अगली राशि आती है दोस्तों, चौथी राशि, वो है दोस्तों यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि वाले जातकों के लिए यह Mahashivratri लकी साबित होने वाली है।
आप लोगों की आर्थिक स्थिति में ज़बरदस्त मजबूती देखने को मिलेगी और यहाँ पर उच्चाधिकारियों का सहयोग और सपोर्ट मिलेगा। उच्च अधिकारियों से जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, उनके साथ संबंध बेहतर होंगे। और जॉब के लिए अगर आपने अप्लाई किया तो जॉब यानी बहुत जल्द खुशखबरी मिलेगी। और अगर आपने अपने प्रमोशन के लिए प्रयास कर रहे हैं तो ये प्रयास आपका सफल होगा। साथ ही साथ अगर आप नई नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो आपकी नई नौकरी मिलने वाली है। विदेश जाने का मौका मिलेगा, विदेश में सेटलमेंट होने का मौका मिलेगा। अब जो अगली राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातकों के लिए यह Mahashivratri बहुत ही विशेष फलदायी साबित होने वाली है। शिव जी की कृपा इनके ऊपर बरसने वाली है और शिव जी की कृपा से इनके जीवन में सारे जितने भी दुख तकलीफ थे वो दूर होंगे और स्टूडेंट इस समय ज़बरदस्त लाभ कमा पाएँगे। और स्टूडेंट के लिए चमत्कारिक लाभ ये होगा कि अगर आप किसी कंपटीशन या किसी एग्जाम की तैयारी में जुटे हुए हैं तो ये आपको सफलता दिलाकर रहेगी। और खासकर इसमें सेहत में सुधार देखने को मिलेगा कुंभ राशि के जातकों के लिए। और इसमें आपके प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी, आपकी आर्थिक स्थिति, आपकी वित्तीय स्थिति में मजबूती देखने को मिलेगी। और इसमें आपके द्वारा लिया गया कोई भी निर्णय, कोई भी फैसला सही साबित होता हुआ नजर आएगा। धन लाभ के बड़े स्रोत मिल सकते हैं, आप धन से माला माल बन सकते हैं इस Mahashivratri के दिन से। और धन लाभ के यानी कि आय के बड़े स्रोत मिल सकते हैं। आकस्मिक धन का लाभ होगा, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से अच्छा खासा लाभ होगा, जमीन प्रॉपर्टी से अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिलेगा। अब दोस्तों जो आ, अंतिम राशि यानी कि छठी राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों धनु राशि। धनु राशि वाले जातकों के लिए यह Mahashivratri बहुत ही विशेष फलदायी रहेगी। आपके जीवन में अनेक प्रकार के लाभ देखने को मिलेगा। जीवन में जितने भी कष्ट, जितने भी तकलीफें आगे अगर आपने अभी तक झेले, वो कष्ट और तकलीफें दूर होती हुई नजर आएंगे। महादेव जी की कृपा आपके ऊपर बरसने के कारण, आपके ऊपर पड़ने के कारण आपकी वित्तीय स्थिति मजबूत रहेगी और आपका बिजनेस व्यापार तेजी से चलने लगेगा। कोई बड़ी डील फाइनल हो सकती है और इसमें नौकरी में बहुत ही अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। दोस्तों यहाँ पर कुछ ऐसी राशियां हैं जिनको सावधानी भी बरतनी है, खासकर यहाँ पर मेष राशि, वृषभ और यहाँ पर कर्क राशि वाले जातकों को विशेष तौर पर सावधानी बरतनी है। हालांकि महादेव जी की कृपा बनी रहेगी, लेकिन दोस्तों बिना धन कमाए भी इस समय ये लोग, ये जो छह राशियां हैं, धन कमा सकती हैं और धन अर्जित करते हुए नजर आएंगे। इस समय शनि गुरु का विशेष महाशुभ संयोग पड़ रहा है। शनि गुरु और चंद्रमा, और दोस्तों इस समय यानी कि अगर बात की जाए तो कई तरह के राजयोग इन ग्रहों के कारण बन रहा है, जिसके कारण आपके जीवन में अच्छे फलों की प्राप्ति होगी। अद्भुत शुभ संयोग बनने के कारण गुरु, शनि, बृहस्पति, चंद्रमा और बुध ग्रह का एक साथ यानी मकर राशि में बैठना कई तरह के राजयोग के निर्माण के चलते इन छह राशि वालों के जीवन को अब संवारने वाला साबित होगा। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से आप जरूर हर हर महादेव लिखें और अगर इनमें से कोई आपकी राशि रह गई है तो अपनी राशि का नाम लिखिए और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय शनिदेव, हर हर महादेव।